Hello everyone, RO ARO 2023 के प्रीलिम्स और UPPCS 2024 के प्रीलिम्स को ध्यान में रखते हुए मोस्ट इंपॉर्टेंट CURRENT AFFAIRS आपको कराया जा रहा है, तैयार करवाया जा रहा है। ध्यान रखिएगा, यूएसए और यूके यानी कि United States of America and United Kingdom, इनके बीच में ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी की आर्थिक साझेदारी यानी कि इकोनॉमिक पार्टनरशिप के लिए अटलांटिक डिक्लेरेशन की घोषणा की, अटलांटिक डिक्लेरेशन यानी कि अटलांटिक घोषणा की गई है। इसका उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य ये है कि जो रशिया और चाइना जैसी चुनौतियां हैं, जो चैलेंजेस हैं इतने बड़े बड़े रशिया चाइना के रूप में, उनसे निपटा जा सके। बहुत इंपॉर्टेंट है ये, यूएसए और यूके के बीच में है बेसिकली, तो इसमें आपको ध्यान रखना है। इसके बाद में है कि फ्रेंच ओपन टेनिस टूर्नामेंट 2023 का किसने जीता है? तो जो फ्रेंच ओपन टेनिस टूर्नामेंट है 2023 का, वो नोवाक जोकोविक ने जीता है। और इसमें इन्होंने हराया किसको? इन, इनमें से इन्होंने नॉर्वे के जो कैस्पर रूड हैं उनको हराया है। देखिए, कई बार जो हारा होता है ना, जो रनर अप होता है, उस वो भी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, तो उसका भी नाम और उसकी कंट्री आपको पता होना चाहिए। तो नॉर्वे के कैस्पर रूड ये हारे थे एंड एक्चुअल में जीता कौन? नोवाक जोकोविच। इनकी कंट्री क्या है ये आपको देखनी है, सर्बिया के ये जीते थे। इसके बाद में बात आती है इंडियन नेवी की। इंडियन नेवी ने वरुणास्त्र करके सक्सेसफुली वरुणास्त्र को टेस्ट किया हुआ है। ये है क्या? ये हैवी टॉर्पीडो है और ये यहीं डेवलप हुआ है, यानी कि इंडिया में, भारत डायनामिक्स लिमिटेड के द्वारा। कई बार आपसे होता है कि हो सकता है कि पूछ लिया जाए, पूछा जा चुका है एक बार, एक बार ये पहले, इसलिए आपको पता होना चाहिए कि इसको किसने डेवलप किया है यहीं पर इंडिया में। तो भारत डायनामिक्स लिमिटेड के द्वारा इसको डेवलप किया गया है और ये हैवी टॉर्पीडो है। नाम इसका क्या है? वरुणास्त्र, इंडियन नेवी ऑब्वियसली। इसके बाद में मणिपुर हिंसा की जांच के लिए 3 मेंबर्स की कमेटी वाला एक जुडिशियल कमीशन, जुडिशियल कमीशन है 3 मेंबर्स वाला, मणिपुर में जो हिंसा हुई थी उसकी जांच के लिए ये न्यायमूर्ति अजय लांबा इनके अध्यक्षता में किया गया है। अब ये तो अजय लांबा हेड हो गए, बाकी जो 2 लोग हैं वो कौन कौन है? तो उसमें एक तो हिमांशु शेखर दास हैं और एक आपके आलोक प्रभाकर हैं। इसके बाद में आपको याद रखना है कि जो 2021 का गांधी शांति पुरस्कार है वो गीता प्रेस जो कि गोरखपुर में है उसको मिला हुआ है संस्कृति मंत्रालय के द्वारा। इसके बाद में जो साइक्लोन बिपरजॉय है, गुजरात के सौराष्ट्र प्लस कच्छ में इसने भारी तबाही मचाई है, ये राजस्थान में भी इसने ऑब्वियसली इफेक्ट किया था, तो ये आपका बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा। ये आपसे एपीएस के एग्जाम में पूछा गया है, तो जितने भी कैंडिडेट्स जिन्होंने पहले से वरदान ग्रुप को ज्वाइन कर रखा था ऑब्वियसली उनको ये क्वेश्चन मिला होगा, तो उन्होंने आराम से कर लिया होगा, उनको कोई प्रॉब्लम नहीं हुई होगी। इसके बाद बात आती है इंटरसोलर यूरोप 2023 प्रदर्शनी की। इंटरसोलर यूरोप 2023 प्रदर्शनी की एग्जीबिशन की कहाँ पर हुई है? ये म्यूनिख में हुई है, जर्मनी में, जर्मनी के म्यूनिख में हुई है। इसमें आपको ध्यान रखना है कि इसमें जो आईरेडा है यानी कि I R E D A यानी कि भारतीय अक्षय ऊर्जा विकास एजेंसी, तो इसमें इन्होंने I R E D A ने इस एग्जीबिशन में भाग लिया था, यानी कि पार्टिसिपेट किया था। जो फुल फॉर्म होते हैं वो पूछे जाने लगे हैं, इसलिए आपको याद रखना है Indian renewable energy development agency I R E D A exhibition में भाग लिया। कहाँ हुई थी? म्यूनिख जर्मनी में हुई थी। इसके बाद में आपको देखना है कि जो यूएसए है यानी कि यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, उन्होंने जून 2023 में यूनेस्को में फिर से शामिल होने का फैसला किया है। यूएसए ने जून 2023 में यूनेस्को में फिर से शामिल होने का फैसला कर लिया है। इसके बाद में जो 21 जून है यानी कि twenty first of June international yoga day के रूप में इसको सेलिब्रेट किया जाता है, इंटरनेशनल डे ऑफ योगा भी इसको मतलब बोलते हैं। मेन थीम जो इसकी है वो क्या है? मेन थीम इसकी है योगा फॉर वसुधैव कुटुंबकम।
इसके बाद में आपको ध्यान रखना है कि जो इंटरनेशनल योगा डे है ये पहली बार 2015 में कॉमेमोरेट किया गया था। इसके बाद में जून 2023 में अटलांटिक ओशियन में यानी कि अटलांटिक महासागर में लापता हो गई एक पनडुब्बी थी, सबमरीन थी, क्या नाम था उसका, टाइटन, और इसमें विस्फोट हो गया था एंड देन इसमें 5 लोग मर गए थे। काफ़ी पॉपुलर भी हुई थी ये न्यूज़। इसके बाद बात आती है कि जून 2023 में जर्मन शांति पुरस्कार किसको मिला है, जर्मन पीस प्राइज किसको मिला है, तो सलमान रुश्दी को ही मिला है उत्कृष्ट योगदान के लिए। जून 2023 में नया ग्लोबल फाइनेंस एग्रीमेंट कहां पर हुआ है, फ्रांस के पेरिस में हुआ है। क्या है ये, इसको बोल, ग्लोबल फाइनेंस एग्रीमेंट को बोलते हैं वैश्विक वित्त समझौता, ठीक है। अब इसमें भारत को रिप्रेजेंट किसने किया है, केंद्रीय वित्त मंत्री ने। केंद्रीय वित्त मंत्री अपने इंडिया की कौन है, अपने भारत देश की कौन है, निर्मला सीतारमन जी। इसके बाद में बात आती है कि एशियन चैंपियनशिप में पदक जीतने वाली भारत की पहली तलवारबाज यानी कि फेंसर कौन है, तो भवानी देवी हैं ये। ये ऑब्वियसली फाइनल में इन्होंने उज्बेकिस्तान की जैनब जो दैबेकोवा है उनसे ये हार गई थी, लेकिन इन्होंने मेडल जरूर जीता। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है। भवानी देवी एक्चुअल में बहुत इंपॉर्टेंट है। जब भी कभी आप तलवारबाजी की बात करोगे तो आपको भवानी देवी का नाम हमेशा ऊपर दिखेगा, तो आपको याद रखना है। एशियन चैंपियनशिप में पदक जीता है इन्होंने, भारत की पहली तलवारबाज है भवानी देवी। उज्बेकिस्तान वाले से ये ऑब्वियसली उनसे हार गई, जैनब से ऑब्वियसली हार गई, तो इनको ब्रॉन्ज मेडल लेकिन तब भी मिला। उसके बाद में World Economic Forum, very very important, World Economic Forum जून 2023 में इसने जेंडर गैप रिपोर्ट निकाली है 2023 की। इसमें इंडिया एक सौ सत्ताईसवें नंबर पर है। आइसलैंड इसमें लगातार चौदहवीं बार शीर्ष स्थान पर आई है, यानी कि टॉप पे आई है, मतलब लगातार 14 सालों से आइसलैंड नंबर 1 पे है, कोई इसको धक्का देकर नीचे नहीं ला पाया, और इंडिया 127 पर है। ये आपको याद रखना है। किस चीज में, जेंडर गैप रिपोर्ट 2023 में किसके द्वारा निकाली गई है, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा जून 2023 में। इसके बाद में बात आती है पैट्री ओरपो की। जून 2023 में पैट्री ओरपो ये फिनलैंड के नए प्रधानमंत्री यानी कि प्राइम मिनिस्टर बनाए गए। इन्होंने किसको रिप्लेस किया है, इन्होंने सना मारिन को रिप्लेस किया हुआ है। आई होप कि अब इन क्वेश्चंस को पढ़ने में, याद करने में कोई आपको प्रॉब्लम नहीं होगी, बिकॉज आपने इनको पहले भी पढ़ा हुआ था, देन आपने इनको अब रिवाइज भी कर लिया है। जो भी लोग पहली बार मेरा यूट्यूब पर वीडियो देख रहे हैं, ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा ऐसी मुझे पूरी उम्मीद है, ऐसी पूरी पूरी मुझे आशा है। आप चाहें तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं और डेफिनेटली अपने दोस्तों के साथ में शेयर कर सकते हैं, बिकॉज इतने कम समय में to the point cut to cut exam oriented preparation उन्हें करने का मौका मिलेगा। चाहें तो आप टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। अनुज चतुर्वेदी यूपीपीएससी मेरा चैनल का नाम है, आराम से आप सर्च करोगे मिल जाएगा। पॉपुलर चैनल है, ऊपर की तरफ आपको छब्बीस सत्ताईस हज़ार सब्सक्राइबर दिखेंगे, तो आप सबसे पहले ही जान जाओगे। ब्लैक टी शर्ट में मेरी फोटो आपको मिल जाएगी। Thank you so much.